Hello everyone and I welcome you all to my channel Exploring Delhi with Aadya. तो आज है महावीर जयंती। आप सभी को महावीर जयंती की हार्दिक शुभकामनाएं। ईश्वर आप सब पर अपनी कृपा बनाए रखे और आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी हों, ऐसी मेरी ईश्वर से प्रार्थना है। आज मैं आपको लेकर आ गई हूँ संडे सदर क्रॉकरी मार्केट में। महावीर जयंती की वजह से आज सदर बाज़ार का जो पटरी मार्केट है मेन रोड वाला, वो काफ़ी ज़्यादा कम लगा हुआ था, लेकिन अंदर जो गलियों का मार्केट है वो कंप्लीट लगा था। तो ये संडे सदर क्रॉकरी मार्केट पहुँचने के लिए आपको आर के आश्रम, तीस हज़ारी और पुल बंगश तीनों ही मेट्रो स्टेशन नियर बाय रहेंगे। यहाँ पर पहुँचना कैसे है, इसके लिए मैंने ऑलरेडी एक लोकेशन मैप बनाया हुआ है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मेरी बहुत प्यारी प्यारी सब्सक्राइबर्स यहाँ पर मिली थी, रेनू शर्मा जी, आरती मैम और सिमी जी। आप लोगों से मिलके बहुत अच्छा लगा। तो चलिए बिना किसी देर के आज का वीडियो देखना शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर आप दिल्ली की बेस्ट मार्केट्स और बेस्ट बजट शॉप्स के बिल्कुल लेटेस्ट वीडियोस देखना चाहते हैं तो मेरा यानी आद्या का चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन ऑन करना ना भूलें। देखिए, इस मार्केट में पहुंचने के लिए एक ही नाम आप याद कर लीजिए, नंददी हट्टी छोले भटूरे, जो कि बहुत ही फेमस छोले भटूरे की दुकान है। उसे अगर आप गूगल लोकेशन में भी डालेंगे तो आप इजीली यहाँ पर पहुँच सकते हैं। तो नंददी हट्टी के बिल्कुल पास ही आपको ये वॉलपेपर वाले भैया की शॉप मिल जाएगी और ये जितने भी आप वॉलपेपर्स देख रहे हैं, पाँच मीटर की लेंथ रहेगी। प्राइस मैंने यहाँ पे कोट कर दिया है। इसमें कभी-कभी एक्स्ट्रा विथ वाले भी आते हैं तो उनके प्राइसेस अलग रहते हैं। इस बार थे नहीं, सो मैंने दिखाए नहीं है आपको। अगर आपको यहाँ पे वुडन लुक वाले चाहिए, फ्लोरल प्रिंट वाले चाहिए, पेस्टल चाहिए, शाइनी चाहिए, मेटालिक लुक में चाहिए, तो हर तरीके के यहाँ पर मिल जाते हैं। इसके अलावा इनके पास में किचन में बिछाने के लिए मैट्स मिल जाएंगे, फ्रिज में बिछाने के लिए, एलमीरा में बिछाने के लिए, कबर्ड्स में बिछाने के लिए मैट्स मिल जाएंगे। तो ये जैसे सौ रुपये का है, वन पॉइंट फाइव मीटर, और इसकी शाइन आप देख सकते हो, रोज़ गोल्ड है, गोल्डन है, सिल्वर है। तो ये स्किड फ्री होते हैं और आप इसे ईजिली वॉश कर सकते हो। पीछे जो आप देख रहे हैं ये सब रोल हैं जो कि आप किचन की शेल्फ वगैरह पे बिछा सकते हैं। इसके अलावा भैया के पास में टेबल मैट्स आपको मिल जाते हैं, एक सौ बीस, डेढ़ सौ, दो सौ, ऐसे भैया सब कस्टमर्स को दिखा रहे थे। तो ये सब लेटेस्ट डिज़ाइन है जो मैं अभी आपको दिखा रही हूँ। जैसे कि आप ये देख रहे हो, बहुत सुंदर सा ऐसा जाल पैटर्न बना हुआ है। और अगला जो आ रहा है ये तो हर घर में होता ही है, मुझे लगता है डाइनिंग टेबल का साइज़ भी आता है इसमें। फ़िलहाल जो मैं दिखा रही हूँ ये टेबल का साइज़ है और अब जो आप देख रहे हैं ये कपड़े का है, तो आप इसे ईजिली वॉश भी कर सकते हो। कलर्स इसमें और मिल जाएंगे। ये रहेगा अपना ब्लू वाला वन एटी रुपीज़ का। सो ये है नंददी हट्टी, ठीक है, याद रखना। इसी के बिल्कुल आसपास ही पूरा सदर चाइना मार्केट लगता है। तो कुतुब रोड से भी आप इसमें एंटर कर सकते हो। नारायण एंटरप्राइजेस नाम से बहुत बड़ा सा यहाँ पे बोर्ड लगा दिख जाएगा। कुतुब रोड से जैसे सीधे सीधे आप चलोगे, ये नंदी हट्टी जो मैंने आपको दिखाई ये आपको राइट साइड पर मिल जाएगा। तो यहाँ पे दस दस रुपये में बहुत अच्छी क्वालिटी के क्लचर्स का सेल लगा हुआ था। छोटे बड़े सब है, रंग बिरंगे। जब भी लीजिएगा अच्छे से चेक ज़रूर कर लेना है, इधर से टूटा फूटा ना हो, कहीं पिन ना निकल रहा हो, चेक करके लेना हर चीज़। और बगल में यहाँ पर जो है हेयर बैंड्स मिल रहे थे। महावीर जयंती है आज, आप सबको उसकी हार्दिक शुभकामनाएं। महावीर जयंती की वजह से आज सदर मार्केट जो है बाहर का संडे सदर पटरी बाज़ार वो नहीं लगा था। वहाँ पर बहुत जगह जो है रैली निकल रही थी, भगवान जी की और भंडारे हो रहे थे, पूरा सेलिब्रेशन के माहौल में था सदर बाज़ार। तो वो मेन रोड वाला एरिया जो है मार्केट आज नहीं लगा था। जो अंदर का मार्केट है, जो गलियों में लगता है, वो वाले लगे हुए थे। तो ये मॉस्किटो मारने के लिए है, अगर आप ना जानते हो तो मैं बता दूँ, इसे प्लग इन किया जाता है और इसमें जो वायर आप देख रहे हो उसमें करंट आता है, लाइट भी जलती है, मच्छर इसके पास अट्रैक्ट होता है और हमेशा के लिए इसका होकर रह जाता है। तो अगर आप ये चीज़ यूज़ कर रहे हैं डायरेक्टली तो कमेंट करके एक बार बताइएगा ज़रूर इसका रिस्पॉन्स कैसा है, कितने मच्छर मर रहे हैं, सक्सेसफुल है या नहीं। ये मैंने आपको छोटा एक जार दिखा दिया मिक्सी का और ये जो ब्लू वाली आप देख रहे हो ये भी मच्छर मारने के लिए। Then बहुत भारी भरकम ऐसे लोहे की प्रेस आपको यहाँ मिल जाएगी, आ, प्लास्टिक की चाहिए वो मिल जाएगी। भारी चीज़ भारी प्राइस, हल्की चीज़ हल्की प्राइस। बीच में जो आप देख रहे हो ये इसमें प्लास्टिक भी है और लोहा भी है, थोड़ा लाइट वेट है, बहुत ज़्यादा हैवी भी नहीं है। बट इसमें स्विच क्यों लगा हुआ है ये मुझे समझ नहीं आया। ये साढ़े तीन सौ रुपये का है, ऐसी स्विच वाली प्रेस मैंने पहली बार देखी है। इन भैया के पास में सेल्फ ग्रूमिंग के लिए, सेल्फ केयर के लिए बहुत से इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स मिल जाते हैं। हेयर स्ट्रेटनर है, यहाँ पर आपको हेयर ड्रायर मिल जाएगा, ट्रिमर्स मैंने आपको दिखा दिए, बॉयज़ गर्ल्स दोनों के मतलब के हैं। देन यहाँ पर आपको टेबल फैंस मिल जाएंगे बिल्कुल इकोनॉमिकल रेट्स में, जो कि आप कहीं पर भी रख के यूज़ कर सकते हो, चाहे आप अपनी कार में आगे रख लो या आप जहाँ पर पढ़ाई कर रहे हो अपने डेस्क पे रख लो, अपने ऑफिस डेस्क में रख लो, कहीं पर भी आप इसे रख सकते हो, साइड टेबल वगैरह कहीं पर भी। तो एक एक करके मैंने इनके प्राइजेस कोट कर दिए हैं। जो वाइट वाला है देख सकते हो आप, ये काफ़ी बड़ा है कंपेयर टू अदर वंस। ये मार्केट सबसे ज़्यादा फेमस ही बच्चों के स्कूल और स्टेशनरी प्रोडक्ट्स के लिए है। जितने तरीके के लंच बॉक्सेस इस इंडिया में एग्जिस्ट करते होंगे ना, वो सब आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। चाहे आपको स्टील का चाहिए, ऑफिस के लिए चाहिए, प्लास्टिक का चाहिए, छोटे-छोटे कंटेनर बॉक्सेस चटनी अचार के लिए चाहिए, सब मिल जाते हैं। और हर हफ्ते यहाँ पर आपको नए-नए डिज़ाइंस मिलेंगे। और इसके लिए हमेशा एक ही चीज़ मैं आपको बोलती हूँ, एक लाख बार बोल चुकी हूँ और दोबारा बोलूँगी, अपने बजट को लेकर स्ट्रिक्ट रहिए। यहाँ पर सौ रुपये का भी टिफ़िन है, हज़ार रुपये का भी टिफ़िन है, तो आप अपने यूज़ के अकॉर्डिंग ही चूज़ करना जो भी चाहिए। देन यहाँ पे ना ऐसे इंसुलेटेड बॉटल्स आपको मिल जाएंगी। इंसुलेटेड मतलब जो पानी को ठंडा गर्म रखती है। अगर वो ब्रांडेड है, कंपनी की है, मान लो सेलो की बॉटल है, उसमें लिखा है कि वो बारह घंटे गर्म ठंडा रखती है, तो वो करेगी। लेकिन अगर लोकल कंपनी की है, उसमें बारह घंटे लिखा है, तो आप मान के चलो छः सात घंटे तो गर्म ठंडा रखेगा ही। और आपको ना मार्केट में आ, मयूर जग मिल जाएंगे, जैसे कि ये पंद्रह लीटर का आठ सौ पचास का, क्योंकि ये ब्रांडेड है, ब्रीज़ कंपनी का है। बाकी नॉर्मल आपको लोकल वाले भी मिल जाएंगे। लोकल मतलब इसमें कोई ऐसा इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट तो है नहीं, बस ये है कि भाई कोई ब्रांड है तो थोड़े सौ पचास रुपये ऊपर दिखेंगे। और बीच में जो है आपने देखा ये भी हॉट एंड कोल्ड वाला है, चाय कॉफ़ी लस्सी कुछ भी आप रख सकते हो। पंद्रह लीटर, दस लीटर, पाँच लीटर, पच्चीस लीटर, बीस लीटर, सब कैपेसिटी यहाँ पर मिल जाती है। तो छोटी फैमिली के लिए इस तरीके का पाँच लीटर का भी आप ले सकते हैं। अब मैं आपको लेकर चल रही हूँ पवन भाई जी की शॉप में, जिनका कि फेमस है स्कूल बैग्स का कलेक्शन। और पिछली बार जब गई थी अलग कलेक्शन था, अब बिल्कुल डिफरेंट चेंज हो चुका है। आप में से जिन्होंने भी पवन भाई से स्कूल बैग्स लिए अपने बच्चों के लिए, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
रियली सॉरी ये भैया ऑनलाइन नहीं देते हैं, आपको मार्केट विजिट करना ही होगा, पर इनके रेट्स काफ़ी जेन्युइन है और इसमें भी कुछ ना कुछ ये बार्गेनिंग हो जाती है, जो ऑलरेडी यहाँ कोटेड है, इसमें भी वो बार्गेनिंग कर लेते हैं, ठीक है। तो अभी पवन भाई तो शॉप पर नहीं थे, मुझे पता चला है वो मसूरी घूम रहे हैं। सो हैप्पी जर्नी, आपको बहुत अच्छे से घूमो आप और हमारे लिए भी थोड़ी सी ठंडक दिल्ली में ले आना। और यहाँ भैया की जो शॉप लगती है उसके ऊपर ना एक बोर्ड लगा होगा, ये कुंदन लाल एंड सन्स का। सो इसके बिल्कुल नीचे पवन भाई की शॉप लगती है। इनके सामने फिर से देखिए सारे लंच बॉक्स ही लंच बॉक्स हैं, पचास साठ से भी स्टार्टिंग हो जाती है। बट जो मुझे थोड़ा सा हटके लगा वो मैं आपको दिखाती हूँ। पहले ये आप कंटेनर बॉक्सेस देख लीजिए, साठ रुपये का सेट है। देन स्टेनलेस स्टील का ऐसा आप टिफ़िन ले सकते हो, इसका रेट मुझे याद नहीं है, सॉरी। और ये है स्पाइडरमैन वाला टिफ़िन, ये मुझे इतना पसंद आया तो बच्चों को तो आएगा ही आएगा। इसमें गर्ल्स के लिए भी अलग अलग पैटर्न मिल जाते हैं, बॉयज़ को अगर स्पाइडरमैन पसंद है वो ले लो। देन लस्सी छाछ वगैरह कैरी करने के लिए आप प्लास्टिक के यहाँ पर कंटेनर बॉक्सेस ले सकते हैं, एयर टाइट रहते हैं। और ये सब ज्वेलरी बॉक्सेस और ये सब कंटेनर बॉक्सेस हैं प्लास्टिक के, छोटे छोटे कॉलम वाले भी हैं, ज्वेलरी वगैरह कुछ भी आइटम आप रख सकते हो। इनके बगल में लगती है अगली शॉप और इन भैया के पास में रहता है सारा स्टडी टेबल और बच्चों का फर्नीचर। तो यहाँ पे ना नए स्टडी टेबल्स मार्केट में आ चुके हैं, आपको बता देती हूँ मैं ताकि आप बिल्कुल कंफ्यूज ना हो प्राइस को लेके। पहले ये छोटे बच्चों के लिए आपको चेयर दिखा रही हूँ, उस पर बैठ के बच्चों का आप खाना खिला सकते हो, उनको हैबिट डाल सकते हो और उसमें चूँ चूँ की भी आवाज़ आती है, बहुत क्यूट सी। स्टडी टेबल्स यहाँ पे अंडर थाउजेंड रुपीज़ आपको मिल जाती हैं, कोई साढ़े चार सौ भी है, कोई साढ़े छः भी है, कोई साढ़े सात सौ भी है। और पीछे मैंने आपको एक छोटा सा बेबी स्टूल दिखाया जिसमें कि एडल्ट्स भी बैठ सकते हैं। ये जो भैया दिखा रहे हैं फोल्डेबल है। मुझे ऐसे फर्नीचर बड़े मस्त लगते हैं जिनको आराम से आप फोल्ड करके कहीं पे भी साइड कर दो, जगह नहीं जो है वो घेरते ज़्यादा। तो ये छोटा स्टूल, बड़ा स्टूल दो अलग अलग रेट में मिलेगा। इस तरीके का वाइट बोर्ड आप ले सकते हो जो कि आपका स्टडी टेबल का भी काम करता है। इसमें ऊपर पेपर्स वगैरह लगाने के लिए भी आपको क्लिप लगी मिलेगी और ये एल्यूमिनियम का बना हुआ है, ठीक है। इसमें आप राइटिंग वर्क भी कर सकते हो, स्टडी टेबल भी है और इस तरीके से फोल्ड हो जाता है। पिंक वाला जो आप देख रहे हैं ये साढ़े पाँच सौ का है। स्क्रीन में आपको पता नहीं चल रहा होगा लेकिन इसका साइज़ भी बड़ा है और प्रिंट थोड़ा सा और यूनिक है, इसलिए ये साढ़े पाँच सौ रुपये का है। और वैसे जो नॉर्मल वाली स्टडी टेबल है वो अभी भी यहाँ पर दो सौ बीस की ही मिल रही है। होलसेल में लोगे अलग रेट लग जाएगा। इनके बगल में एक और स्कूल बैग्स वाले भैया हैं और यहाँ पर भी बिल्कुल लेटेस्ट कलेक्शन स्कूल बैग्स का आपको देखने को मिलेगा। ये भी ऑनलाइन <laughs> नहीं देते हैं, एक्सट्रीमली सॉरी फॉर दैट. जो भी मार्केट आए आपको यहाँ पर आके ही ख़रीदारी करनी होगी। सो ये भैया के पास में लेटेस्ट बैग्स आए हुए हैं। इसमें तीन जो है प्रिंट्स गर्ल्स के लिए आए हुए हैं, तीन प्रिंट्स बॉयज़ के मतलब के आए हुए हैं, ठीक। मैं किसी में कोई भेदभाव नहीं करती, ये बनाने वालों ने बनाया है तो उस हिसाब से आप चूज़ कर सकते हो। आ, ये रहेगा आपका सिक्स फिफ्टी रुपीज़ का। इसके मैंने आपको कलर्स दिखा दिए। ये फाइव फिफ्टी रुपीज़ का है। देखिए फ़ोन की स्क्रीन में आपको पता नहीं चलेगा, जब आप लाइवली देखोगे तो आपको पता चलेगा कोई बैग बड़ा है कोई छोटा है। इस तरीके का ऑफिस गोइंग बैग आप ले सकते हो। और भैया के पास में ना यूएसबी वाले बैग भी रहते हैं जो कि यूएसबी चार्जिंग के साथ में आते हैं। जैसे ये पर्टिकुलर पीस आप इसका एमआरपी देख सकते हो, दो हज़ार समथिंग है, और इसमें लाइक बहुत सारे सेक्शंस आपको मिल जाएंगे, लैपी वगैरह आप कैरी कर सकते हो। नीचे पूरा ढाई सौ वाला सेक्शन है, ऊपर इसका थोड़ा सा बड़ा साइज़ है, साढ़े तीन सौ वाले बैग हैं, मोटू पतलू और एवेंजर वाला। तो ये भैया की शॉप लगती है ग्लोब सेल्स कॉर्पोरेशन के जस्ट नीचे। अगर आप में से लोग सदर बाज़ार के पान मंडी के बारे में जानते हो तो मान लो कि बस ये मार्केट पान मंडी के ही बीचों बीच या पास में ही लगती है, वहाँ पहुँच गए तो ये मार्केट भी आपको ईजिली मिल जाएगी। इसके बाद आपको मैं दिखाती हूँ गर्मियों की सबसे ज़रूरी चीज़ जो कि है कॉपर की बॉटल। वैसे तो इसमें पानी पीना बहुत अच्छा माना जाता है, आप में से फॉलो कितने लोग करते हैं ये कमेंट करके बताइएगा। तो कॉपर की आपको हैमर प्रिंट वाली बॉटल यहाँ पर मिल रही है फोर फिफ्टी की। बॉटल नहीं तो आप ग्लासेस भी ले सकते हो, इकोनॉमिकल रेट में है। बस आप इसे पानी से भर के ढक दीजिए, रात भर ऐसे ही रहने दीजिए और सुबह उठ के उसका सेवन कीजिए, सेहत के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। पीतल के ग्लास आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। देखिए डिज़ाइन वाला इसलिए थोड़ा सा अलग रेट है। ये चौदह नंबर का ग्लास है एक सौ अस्सी रुपये का। इसमें छोटे नंबर भी हैं, बड़े नंबर भी हैं। एक और इसमें आपको डिज़ाइनर पीस मिल जाएगा, ये भी वन एटी रुपीज़ का कॉपर का ही ग्लास है। अगर आपको पीतल के और कॉपर के बर्तन देखने हैं, प्रॉपर बर्तन, तो वो ऑलरेडी मैंने बर्तन मंडी सदर बाज़ार के व्लॉग में दिखाया हुआ है, वो भी यहीं सदर बाज़ार में है, डिप्टीगंज में। तो वहाँ पे दुकानों पे कढ़ाई, कुकर, हर चीज़ हर चीज़ पीतल तांबे की मैंने दिखाई हुई है। आ, वो व्लॉग अगर आप देखना चाहते हैं तो व्लॉग इस व्लॉग के एंड में उसका लिंक आपको ऑटोमेटिकली स्क्रीन पर दिख जाएगा, आप क्लिक करके देख सकते हो। तो इनके पास ना जोत पूजा का सामान बहुत अच्छा आपको मिल जाता है। और यहाँ पे भैया एक पूरा नया सा पीतल का सेट लेकर आए हुए हैं। पहली बार मैंने इनके पास ये चीज़ देखी है। फिलहाल इसमें दो ही ग्लास हैं, पूरी पीतल की ट्रे है, डिज़ाइनर ग्लास, डिज़ाइनर जग है, प्लेट मैंने पूछा भैया ने अलग से उठा के <laughs> लगा दी। सो ये सेट था कंप्लीट। और इस हनुमान जयंती पर आप अपने घर में ला सकते हैं महाबली बजरंग बली। ये पूरा मेटल में तैयार किया गया है और बहुत ज़बरदस्त पीस है, काफ़ी हैवी भी होता है। इसका रेट मैंने फ़िलहाल यहाँ पे कोट कर दिया है। इसमें माता शेरा वाले भी हैं, राधा कृष्णा, साईं बाबा वगैरह सब मिल जाते हैं। अगर आप संडे को जैसे अब आओगे तो लेट हो जाएगा, अदर डेज़ भी आप इस मार्केट में जाओ तो ये सब आइटम यहाँ पर मिल जाएंगे दुकानों पर। और यहाँ में पास में ही मेरी सब्सक्राइबर खड़ी थी सिम्मी जी, बहुत देर इनसे बात होके सी यू टाटा हो ही गया था बस। तो आगे मैं आपको मार्केट में लेकर चलती हूँ। यहाँ आपको मैजिकल मैट मिल जाएगा। ये मैजिकल है क्योंकि इस पर पानी पड़ते ना ये मैट अपने आप में पानी सोख लेता है और गीला भी नहीं होता, फील ऐसा नहीं होने देता। नेक्स्ट यहाँ पे बनाना केस मिल जाएगा। एक बनाना डायरेक्ट बैग में रखते हो तो उसकी चटनी बन जाती है, तो केस में रखने से बनाना जो है ख़राब भी नहीं होगा और थोड़ा लॉन्ग टर्म चल जाएगा। ये जो आप देख रहे हो ना, मुझे लगा ये देखने में ऑर्गेनाइज़र है, बट ये कुल्फ़ी मेकर है <laughs> वन फिफ्टी रुपीज़। और आप में से कौन कौन घर में कुल्फ़ी बनाता है कमेंट करके ज़रूर बताना। मैंने आज तक नहीं बनाई कसम से, पर मेरा मन है कि मैं घर में कुल्फ़ी बनाना एक बार ट्राई करूँ। यहाँ आपको वुडन में और स्टील दोनों में चॉपस्टिक्स मिल जाएंगी, पीलर मिल जाएगा इस तरीके का, स्टेनलेस स्टील है, पैक्ड है। और ये भैया के पास में नई रस्सी आई हुई है कपड़े सुखाने के लिए फोर्टी रुपीज़ का। तो ये बेसिकली हैंगर वगैरह साथ में आप लगा सकते हो, उसके कंपेटेबल है। इसके बाद यहाँ पर मुझे भैया जी की एक शॉप मिली, इनके पास ना हैंकी हैं और सबसे अच्छी चीज़ जो मैंने पहली बार देखी, अंगोछे वाला जो कपड़ा होता है ना, खादी कॉटन, समझ रहे हो? अभी दिखाती हूँ मैं आपको, स्क्रीनशॉट लेके जूम करके देख लेना। अब जो मैं आपको दिखा रही हूँ, ये खादी कॉटन वाला कपड़ा, इसके हैंकी पहली बार मैंने मार्केट में देखे हैं। देखो प्लेन बिल्कुल प्योर कॉटन आपने देखा होगा, माइक्रोफाइबर देखा होगा, खादी कॉटन वाले हैंकी आए हुए हैं, बहुत ज़बरदस्त। और स्टार्टिंग इनके पास मैंने आपको बता दी, सौ के बारह से स्टार्ट है, अलग अलग रेट आपको मिल जाएंगे। ये छोटे मोटे सब घर गृहस्थी के आइटम इस मार्केट में मिल जाते हैं। ये जो अफलातून सी चीज़ आप देख रहे हो, ये है चाकू की धार बढ़ाने की मशीन। इसमें बीच में आप कट देख रहे हो ना, इसी में आप अपने छोटे बड़े हर तरीके के चाकू की धार बढ़ा के यूज़ कर सकते हो। थोड़ा प्रोफेशनल वाला है ये, वन थर्टी रुपीज़ का मिलेगा। और ये जो ब्रशेज़ आप देख रहे हैं, ये गैस, कुकर, कढ़ाई वगैरह साफ़ करने के लिए। एक मेटल का जूना आता है, आपको पता होगा, वो हाथ में लग जाता है, तो बेटर है कि आप इस तरीके से ब्रश से इन सब चीज़ों को क्लीन करें, उससे आपके हाथ भी ख़राब नहीं होंगे। इसके बाद एक शॉपर मैंने यहाँ पर नोटबुक पर जो कवर चढ़ाते हैं उसका रोल देखा है, ये आठ मीटर का आपको मिल जाएगा और ये ट्रांसपेरेंट वाला है, ठीक है, कोई कलर वगैरह नहीं है ना, ये ब्राउन पेपर है, ट्रांसपेरेंट शीट है बेसिकली, और क्वालिटी अच्छी है, तो ये पूरा रोल आप ले सकते हो। इसके बाद भैया के पास में स्टेनलेस स्टील सीजर्स आपको मिल रही है। अभी समर्स में बच्चों का आपको पता है कितना क्राफ्ट का काम मिलता है, कितना होमवर्क मिलता है, तो ऐसी अलग अलग साइजेस में स्टेनलेस स्टील सीजर्स आप ले सकते हो। इनके पास में सारा डोम्स का आइटम है, एमआरपी पर टेन परसेंट आपको ऑफ मिल जाएगा। नेक्स्ट आपको मैं लेकर चल रही हूँ अगली शॉप पर। इनकी शॉप बिल्कुल वही जो नंदी हट्टी मैंने दिखाया है वहीं पर मिल जाएगी। स्टडी टेबल्स तो हर मार्केट में आपको जगह जगह मिल जाते हैं। आज रामराज अंकल आए नहीं थे, जिनके पास में सबसे ज़्यादा यूनिक आइटम्स रहते हैं, उनके बगल में आपको हद से ज़्यादा अच्छे यूनिक और बजट फ्रेंडली ऑर्गेनाइजर्स मिल जाएंगे। ये जो बेबी पिंक वाला मैं आपको दिखा रही हूँ ना, ये दो सेट है, ऊपर वाला थोड़ा सा छोटा है और अभी मैं आपको इसका दूसरा बड़ा वाला दिखा रही हूँ। ये दोनों मिलेंगे आपको थ्री फिफ्टी रुपीज़ के। ऑनलाइन शायद एक मिलता हो और शायद थ्री फिफ्टी से भी ज़्यादा का मिलता हो। तो ये देखो मैंने एक दूसरे के ऊपर रख दिया है, साढ़े तीन सौ के ये दोनों हैं। आप इसमें बच्चों के गर्मियों के कपड़े रखो, उनके टॉयज़ रखो, एक में टी शर्ट एक में पजामा रखो, ऐसे करके आप ऑर्गेनाइज़ कर सकते हो। और ऑर्गेनाइज़र को भी ऑर्गेनाइज़ करने की ज़रूरत पड़ती रहती है <laughs> इस बात का ध्यान रखना। नेक्स्ट यहाँ पर आप ये बाथरूम स्टैंड ले सकते हो हंड्रेड रुपीज़ का, ब्रशेज़ वगैरह रखने के लिए। और ये पर्पल मुझे बहुत अच्छा लग रहा था, वैसे मेरे घर में नीड नहीं है, फ़िलहाल मैंने लिया नहीं है। नेक्स्ट आपको ऑर्गेनाइज़र मैं दिखा रही हूँ, ये काफ़ी बड़े साइज़ के हैं, ऊपर वाला टू फिफ्टी का है और ये नीचे जो है ये उसके भी पिताजी हैं, उससे भी बड़ा साइज़ फाइव हंड्रेड रुपीज़ का। Then ये टू एट्टी रुपीज़ का है, मेरे पास सेम ग्रीन कलर में है, जिसमें कि मैंने बहुत सारे सॉक्स रखे हुए हैं, क्योंकि मुझे सॉक्स ढूंढने में काफ़ी टाइम लगता है, तो अब ऑर्गेनाइज़र की वजह से काफ़ी हेल्प मिल जाती है। और मेरे एक सब्सक्राइबर ने मुझे हैंगर्स दिखाने के लिए कहा था, तो मैम यहाँ पे देख लो आप, एल्यूमिनियम का है ये वाला, इससे पहले मैंने आपको वुड का दिखाया, और ये है सबसे हैवी स्टेनलेस स्टील का। तो तीनों अलग अलग क्वालिटी हैं, जो प्राइस आपको ठीक लगे आप ले लीजिएगा। ये भैया ऑनलाइन नहीं देते हैं तो आपको मार्केट तो विजिट करना ही पड़ेगा। तो ये एक जैसे ऑर्गेनाइजर है, एक सौ का है और एक ढाई सौ का है। इसमें कपड़े की क्वालिटी का फ़र्क आपको देखने को मिलेगा। नेक्स्ट जो मैं दिखा रही हूँ ये टू एट्टी रुपीज़ का है। इसमें भी आप कुछ भी अलग अलग पार्टीशन में रख सकते हो। ये वन फिफ्टी रुपीज़ का है। उसे देखते मुझे ऐसा लगा जब मेरे पास कोई छोटू सा पेट आएगा ना, मैं उसको इसी ऑर्गेनाइज़र में बिठाऊंगी और उसको पूरे घर में गाड़ी में बैठा के झुलाऊंगी। <laughs> इतना क्यूट है बेबी पिंक कलर का। इसके बाजू वाली शॉप पर एक न्यासा का छोटा सा स्टॉल लगता है। इसका डिटेल मैं आपको अभी आगे वाली शॉप पर दिखा दूंगी। यहाँ पे फ्रूट्स वगैरह कैरी करने के लिए आप ऐसा एयर टाइट बॉक्स ले सकते हो। एक छोटा साइज़ है, एक बड़ा साइज़ है। नेक्स्ट यहाँ पे लाओपाला के बोल्स मिल रहे हैं ओरिजिनल 150 के दो, और ये काफ़ी बड़ा है, मतलब सूप बोल से तो काफ़ी बड़ा है। और इन भैया के पास में ना बहुत अच्छे लाइट वेट के और यूनिक पानी के ग्लासेस आए हुए हैं 120 के छः। अगर किसी ने लिए थे आज यहाँ से तो कमेंट करके बताना। और पहली बार यहाँ पे मुझे एक आ, सेल लगी हुई मिली, सेल पचास रुपए की। देखते ही मुझे लगा मैं ये भी ले लूँ वो भी ले लूँ, बट धीरे धीरे मैंने थोड़ा सा क्वालिटी पे ध्यान दिया तो उतनी अच्छी नहीं थी जितनी होनी चाहिए। बाकी ये जो मैं आपको बैग्स दिखा रही हूँ दे आर क्वाइट वर्थ. अगर आपको जैसे रिटर्न गिफ्ट में लेने हो ना तो फिफ्टी फिफ्टी रुपीज़ में बहुत सही है। बाकी बहुत सारे ऐसे थे जिनको कि पहले धोने की ज़रूरत है। ये सब थोड़ा सा ओल्ड स्टॉक है, यूज्ड नहीं है, थोड़ा सा ओल्ड स्टॉक था बस। तो कुछ इसमें ज्योमेट्री बॉक्सेस थे बच्चों के लिए, तो ये सब मिल रहा था। नेक्स्ट आपको जो मैं शॉप पर लेकर चल रही हूँ ये है फैरी एंड शैरी वाले भैया की, जो कि परमानेंट शॉप है यहाँ की। और अंदर इनके पास में ना बहुत सारे तरीके की वैरायटी होती है। बस ये जितना आपने शॉप देखा है इनका इतना ही है, बट ये छोटा पैकेट बड़ा धमाल है। सबसे पहले मैं आपको इनके पास में लेटेस्ट कलेक्शन दिखाती हूँ पर्सेस का, क्लचेस का और ऑफिस बैग्स का। यहाँ पे जो स्टार्टिंग है वो आप मान के चलिए थ्री हंड्रेड से 500 के बीच में हो जाती है और मैक्सिमम 1600 तक का हैंडबैग यहाँ पर आपको मिलेगा। पर डिज़ाइंस हमेशा इसमें नए नए आते रहते हैं। मंगोलिया के अगर आप लेना चाहते हो पर्टिकुलर, सो उसके भी कई स्टफ़ भैया रखते हैं। ऑनलाइन ये भी नहीं देते हैं तो आपको विज़िट तो करना ही पड़ेगा। ऑनलाइन के लिए आगे मैं कुछ आपको सेलर्स दिखाऊंगी अलग अलग, तो आप उनसे बात कर सकते हैं। बस मैं आपको हाईलाइट दिखा रही हूँ, जो मुझे अच्छा लगा उसको और पास से दिखा रही हूँ। बाकी आप विजिट करना personally, you will really love this. और इनके पास में जो दूसरा सेक्शन है वो पूरा फैंसी यूनिक वुडन आइटम्स का है, जो कि ऑनलाइन काफ़ी कॉस्टली मिलते हैं और कई एरियाज़ में तो मिलते ही नहीं हैं। सो वो सब यहाँ पर मिल जाता है। जैसे कि यहाँ पे ये यूनिक एंटीक वुडन ट्रे का सेट आप देख रहे होंगे। ज़्यादातर वुड जो इसमें यूज़ होता है वो मैंगो वुड है। टीक वुड तो बहुत ही महंगा आता है, सो ये मैंगो वुड है ज़्यादातर, बट इसमें जो क्राफ्ट्समैनशिप है वो ज़बरदस्त है और बहुत यूनिक है। अभी जो पीछे एक पर्पल कलर की ट्रे है वुडन, वो मैं आपको दिखाऊंगी। भैया ना सुबह जल्दी आ जाते हैं जो शॉप पर काम करते हैं, बट क्या बोलूँ मैं, बहुत देर तक वही एक अकेले बंदे पूरी शॉप बाहर अंदर संभाल रहे होते हैं, इसीलिए मैं आपको प्राइजेस नहीं बता पा रही। अदरवाइज़ अगर मैंने उनको बाहर से अंदर बुलाया, भैया इसका रेट बताओ, इसका रेट बताओ, तो उनका बाहर का सामान चोरी हो जाएगा। <laughs> तो समझ गए ना, इसलिए वो बाहर बैठे थे और अंदर मैं बस आपको ये थोड़ा सा हाईलाइट दिखा रही हूँ। तो कुछ भी आपको यूनिक आइटम चाहिए हो आप इनकी शॉप पर विज़िट कर लेना। रेट्स अगर आपको जानने हैं तो मैंने इनका शॉप का कार्ड आपको दिखा दिया। तो ये देखो कितने ज़्यादा यूनिक और एंटीक वाले आपको जो है फ्लावर पॉट्स मिल रहे हैं, कलश के स्टाइल में मिल रहा है। ये काफ़ी लंबा था, साढ़े चार फुट का। ये है वुडन पेन स्टैंड, बहुत ही क्यूट। तो ये सब आपको इकोनॉमिकल रेट में मिल जाता है और क्वालिटी भी अच्छी होती है। इनकी शॉप से अगर आपने ख़रीदारी की है तो भी मुझे अपना कमेंट करके ज़रूर शेयर कीजिएगा। ये सब वुडन आइटम है। पहले मैंने आपको पर्स दिखा दिया, अब आप इनका थर्ड कलेक्शन देखो जो कि है सारा ग्लासेस का। तो ये अपने आप में ब्लू है, इसमें कोई लाइट नहीं जल रही, कुछ नहीं है, इतना प्यारा। ये सारे इंपोर्टेड है, कलर डिज़ाइन इसमें आपको बहुत मिल जाएंगे। पानी वाले अलग हैं, ठीक है, शेक्स के लिए अलग है, वाइन ग्लासेस अलग हैं, विस्की ग्लासेस अलग है, सारी वैरायटी रहती है। बस जो कुछ लेटेस्ट है वो मैं आपको दिखा रही हूँ। कुछ साढ़े तीन सौ के छः हैं, तीन सौ के छः, चार सौ के छः, ऐसे सब डिज़ाइन यहाँ लगे रहते हैं। अब मैं आ गई भैया के बगल वाली शॉप में। यहाँ पे टोटल घर गृहस्थी का सामान आपको मिलता है। अगर आप दिल्ली में नए नए आए हो ना, बिल्कुल आपको एकदम ज़ीरो से स्टार्ट करनी है अपनी गृहस्थी, तो भैया की शॉप पे पहले आना। देखो यहाँ पे पहले मैं आपको एक बकेट का सेट दिखा रही हूँ। बहुत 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 अच्छा क्वालिटी था, स्टूल का भी, बाल्टी का भी और मग का भी। तो ये पूरा तीन का सेट है, प्राइस मैंने कोट कर दिया है। इसमें कलर वगैरह आपको और मिल जाएंगे। इसी अच्छी वाली प्लास्टिक क्वालिटी का छोटू सा यहाँ पे जो है बकेट भी है और बाकी भी जो आप देख रहे हो कोई दो सौ का है, कोई ढाई सौ का है। ये वाली प्लास्टिक क्वालिटी वाकई बहुत अच्छी है, आप सामने आओगे, हाथ में लोगे तो आपको खुद पता चल जाएगा। एक होती है जो सेकेंड हैंड वाले प्लास्टिक की होती है, तो वो सस्ती मिल जाती है, वो बाल्टियाँ आपको सौ डेढ़ सौ में मिल जाती है, लेकिन उनकी लाइफ भी फिर उसी तरीके की होती है। भैया के पास एक और ज़बरदस्त चीज़ आप देखो, वैसे तो प्लास्टिक के ऑर्गेनाइज़र हैं ये सारे, आ, मसाले के और दाल चावल के डब्बे, लेकिन प्राइस हंड्रेड रुपीज़ का है। चाहे आप हंड्रेड के दो डब्बे ले लो, हंड्रेड के छः ले लो, हंड्रेड के चार ले लो, हंड्रेड के तीन ले लो, अल्टीमेटली ना यहाँ पर आपको जो कैपेसिटी मिलेगी वो दो किलो की मिलेगी। सौ में दो किलो की ही कैपेसिटी मिल रही है। और कोई भी डब्बा जो है ऑर्गेनाइज़र आप ले सकते हो, जो मैंने आपको दिखा दिया। Then यहाँ पे डेढ़ सौ के दो ऐसे मग मिल जाएंगे, ट्रांसपेरेंट वाला, इतना प्यारा लग रहा था, एक्वेरियम जैसा मग्गा। <laughs> मैंने पहली बार देखा है मग्गा। हमारे यहाँ तो मग्गा ही बोलते हैं, आप मग बोलते होगे, I know. सो ये सारे मग्स हैं, ओके। ये एट्टी रुपीज़ का, ये भी ट्रांसपेरेंट है। ये सब हैवी क्वालिटी के हैं भाई, तुमको देख के ही पता चल रहा होगा, I know. और इन्हीं के पास में आपको सारे लंच बॉक्सेस मिल जाएंगे। तो ये हर दूसरी दूसरी दुकान पर है। मैंने बोला ना, आप प्राइस देख लो, आपको ठीक लग रहा है तो ले लो। और ये मैं आपको बता दूँ, हर भैया के पास में सील पैक ही होता है। आज एक आंटी बोल रही थी भैया खोल के दिखाओ, खोल के नहीं दिखाओगे तो नहीं लेंगे। शायद वो मेरा ही <laughs> वीडियो देख के आई थी। पर मैं आपको बता दूं कि कई चीज़ें ना कंपनी की तरफ से सील पैक होकर ही आती है, तो वो भैया अभी खोल के आपको नहीं दे सकते हैं। बस आप ये देख लो कि कहीं से क्रैक व्रैक ना हो। ये जैसे आप ये देख रहे हो ड्राई फ्रूट्स वाला था, Then ऐसे आपको हैंडल वाली बॉटल मिल जाएगी वन ट्वेंटी रुपीज़ की। आज मैंने भी यहाँ से एक बॉटल परचेज़ की है, मेरे सपनों की रानी। फाइनली मैंने ले ली, वो भी मेरे सामने पड़ी हुई है टेबल पे, मैंने उसमें से अभी पानी भी नहीं पिया है। पहले व्लॉग दिखाऊंगी फिर उसमें से पानी पीऊँगी। तो ये ऐसा सिपर टाइप का बॉटल था वन फिफ्टी रुपीज़ का। ये नेक्स्ट जो आप देख रहे हो फ्लेयर कंपनी की है, इंसुलेटेड है, ठंडा गर्म रखने वाली, सिक्स फिफ्टी रुपीज़ की। जब भी आप कोई बॉटल लो, अगर वो बॉक्स में आती है ना तो उसका बॉक्स ज़रूर एक बार रीड आउट कर लेना, मेटल है क्या है, ठंडा डालना है नहीं डालना, गर्म डालना है नहीं डालना, एक बार देख लेना। और ये सौ रुपये वाला ऑयल डिस्पेंसर था प्लास्टिक का। सो ये भैया की शॉप लगती है, देखिए आनंद लाइट एंड कंपनी के जस्ट बगल में पूरा घर गृहस्थी का प्लास्टिक वाला सामान इनके पास मिलेगा। और बच्चों के लिए इनके पास में बड़ी अच्छी चीज़ मैंने देखी, ये पूरा वैसे तो ऐसे प्लास्टिक वाला सेट है लेकिन गिफ्टिंग के लिए अच्छा है। प्लास्टिक की प्लेट, कटोरी, ग्लास और दो चम्मच। और इन्हीं के पास में आपको ये छोटा वाला क्या बोलते थे यार, इसका नाम ही भूल गई मैं, हाँ आइस बॉक्स है। तो इसमें आप आइस डालिए और उसके बाद आप जो भी अपना आइसक्रीम डालो, ड्रिंक डालो, जो भी रखना चाहो रख सकते हो। यहाँ पे भी भैया के पास में मयूर जग मिल जाएंगे। मयूर जग को मयूर जग क्यों कहते हैं मुझे ये भी बताइएगा, इसके पीछे क्या लॉजिक है। जग तो ठीक है, मयूर क्यों लगाते हैं? तो ये भी सब डिफरेंट कैपेसिटी के साथ में है, फ्लेयर कंपनी का है। मैंने बोला ना जो भी चीज़ लो उसका एक बार डब्बा भी आगे पीछे घुमा के देख लेना, एम आर पी कितने का है, आपको कितने का मिल रहा है, सब कुछ। नेक्स्ट अब मैं आपको यहाँ पर लेकर चल रही हूँ आराध्या ट्रेडर्स वाले भैया की शॉप पर। ये इसी शॉप की कमी थी इस मार्केट में। अब ये मार्केट अपने आप में एक कंप्लीट, क्या कहना चाहिए, बच्चों के लिए बिल्कुल कंप्लीट हो चुकी है, क्योंकि आराध्या ट्रेडर्स वाले भैया के आने से यहाँ पे टॉयज़ की कमी पूरी हो गई है। आपको सच कहूँ ना, तेलीवाड़ा चौक पे भी जाने की ज़रूरत नहीं है, यहीं पर भैया के पास में इतने यूनिक और नए नए डिज़ाइनर खिलौने बच्चों के मिल जाते हैं, न्यू बॉर्न से लेकर के टीनेज तक के बच्चों के लिए। तो इनका कार्ड मैंने आपको दिखा दिया आराध्या ट्रेडर्स के नाम से, और इनसे आप घर बैठे भी टॉयज़ की शॉपिंग कर सकते हो। तो भैया ना कुछ अपने कस्टमर्स के साथ बिजी थे, बिलिंग विलिंग कर रहे थे, तो मैंने कहा सब तक आपको ये सारे आइटम दिखा दूँ, जिनमें से भी मैंने किसी का रेट ना बताया, उसका स्क्रीनशॉट लेके भैया के कार्ड पे दिया हुआ है नंबर, उस पर भेज देना और घर बैठे भी आप परचेज़ कर सकते हो, ठीक है। अब ये मिनिएचर देखो कितना कूल है, जो मैंने हाथ में उठाया था वो थ्री फिफ्टी का था, बाकी के थोड़े डिफरेंट रेट हो सकते हैं। ये ब्लेज टॉम नाम से गेम है, ऐसे गन वाली। Then ये बहुत ही क्यूट सी कोरियन डॉल आपको मिल जाएगी ओनली टू हंड्रेड रुपीज़, और आप घर बैठे भी ले सकते हो। ये बारबी है और रियल वाली नहीं बोलूँगी मैं, फिर भी बहुत अच्छी है। पीछे जो आप कोरियन डॉल देख रहे हो ये भी बहुत ज़बरदस्त है, एक बार स्क्रीनशॉट लेके जूम करके देखना। ये बेबी डॉल्स हैं फाइव फिफ्टी रुपीज़ की, जो बिल्कुल रियल काका जैसी लगती है। हाउस कंस्ट्रक्शन वाले ऐसे ब्लॉक्स आपको मिल जाएंगे, एक छोटा साइज़ है, एक बड़ा साइज़ है। ये बचपन में मेरे पास होती थी। और ये जो आप देख रहे हो ये सब मैनुअल फैंस हैं, बच्चों के लिए भी अच्छे हैं, बड़ों के लिए भी। एक बार हवा दे के शांत हो जाएंगे, <laughs> उसके बाद आपके अंदर अगर हवा है तो फिर से उसे ऑपरेट करना और फिर से आप हवा खा लेना। बच्चों के लिए आर्टिफिशियल फ्रूट्स और वेजिटेबल्स के पैक हैं ये, और बहुत अच्छी क्वालिटी है रियली। नेक्स्ट यहाँ पे हैमर बॉल वाली ऐसी ना इंडोर आउटडोर गेम्स आपको बहुत मिलेंगी। जब बच्चों का फर्स्ट बर्थडे होता है या कुछ भी आप फर्स्ट टाइम किसी बच्चे से मिलने जा रहे हो तो उनके लिए ज़रूर कुछ ना कुछ लेके जाना होता है।
और अगर प्राइस भी अच्छा हो तो बल्ले ही बल्ले, हज़ार रुपये में तो आपका बहुत सामान यहाँ पर आ सकता है। और काफ़ी छोटी छोटी चीज़ें और भी यहाँ पे लगी हुई हैं, एक एक का रेट बताना पॉसिबल नहीं है। बहुत से इलेक्ट्रॉनिक आइटम है, डांस करने वाले म्यूज़िकल आइटम है, तो काफ़ी कुछ मैंने बहुत पहले आपको चला के दिखा भी दिए थे। फ़िलहाल यहाँ पे ये बबल वाली गन मिल रही है जिसमें कि अनलिमिटेड बबल्स निकलते हैं, तो ये सबसे बेस्ट वाली है। इसका रेट मैंने यहाँ पे कोट कर दिया। अगर आपको इससे भी सस्ती वाली चाहिए तो भैया को कांटेक्ट कर लेना, वो भी मिल जाएगी। और ड्रोन का रेट मैंने पूछा था पर पता नहीं क्यों वीडियो में कैप्चर नहीं हुआ। तो बच्चों की रिमोट कंट्रोल वाली कार्स हैं, जो भी डिटेल आपको जाननी है आप कॉन्टैक्ट करके पूछ लेना। रेट मैंने यहाँ पे कोट कर दिया है। जितनी भी अच्छी बेस्ट कार्स हैं उनके मिनिएचर्स यहाँ पर भैया के पास मिल जाते हैं। बेबी डॉल्स ऐसी आपको मिल जाएंगी फाइव फिफ्टी रुपीज़ वाली, मम्मी पापा बोलने वाली है शायद ये। <laughs> सो जो भी म्यूज़िकल होगा, इलेक्ट्रॉनिक होगा, वो भैया आपको अच्छे से बता देंगे, दिखा देंगे, देन यू कैन परचेज. तो इनकी शॉप का ये सब आइटम है। बाहर भी इन्होंने सेल लगा रखी थी, जैसे कि ये एरोप्लेन आप देख रहे हो, ज़बरदस्त लग रहा है, पता नहीं कब ये टेक ऑफ करेगा पूरे ही तरीके से। ओनली सिक्स फिफ्टी रुपीज़ का है। एक्चुअली उड़ता नहीं है, ज़मीन पे ही उड़ता है, ठीक है। एक्सपेक्ट मत करना हवा में उड़े। बच्चों को भी समझा देना अच्छे से, क्योंकि अगर उन्होंने एक बार हवा में उड़ाया तो आपके छः सौ पचास रुपये वहीं ख़त्म। <laughs> और उसके अलावा यहाँ पे जेट भी मिल जाएगा, इनके पास में एम्बुलेंस भी है, पुलिस की जीप भी है, सब कुछ है। रोल प्ले करने के लिए बच्चों के बहुत अच्छे अच्छे आइटम्स इनके पास में आपको मिल जाएंगे। तो रेट मैं कोट करती चल रही हूँ, इतने समझदार तो आप भी, आपको पता ही है। जैसे ही मैं एम्बुलेंस उठाने लगी, पीछे से मेरे एक सब्सक्राइबर आके मुझसे बात करने लगी, तो मैं इसका रेट पूछना भूल गई। तो फिलहाल ये सब आइटम भैया के पास हैं, अगली बार और बहुत कुछ नहीं आएगा, वो सब मैं आपको दिखाऊंगी। ऐसा डॉगी मेरे पास बचपन में हुआ करता था, उसके कान में फंगस लगे हुए थे, मुझे इतना याद है बचपन में बस। तो ये भैया का शॉप का कार्ड एक बार फिर से आपके साथ मैंने शेयर कर दिया है। इनके बिल्कुल सामने आपको हैप्पी बर्थडे टू यू वाला सारा सामान मिलेगा। ये सब बर्थडे पार्टी थीम्स हैं, इसमें हल्दी मेहंदी वाला भी होता है, बैचलर पार्टी हो गई, bride to be, groom to be, ये सारी थीम मिलती है। इसके अलावा भैया के पास में सैश भी होते हैं, अगर आपको कागज़ वाले सैश चाहिए वो भी मिल जाएगा। फिलहाल मैं आपको दिखा रही हूँ सैटिन का, तो ये है ओनली फोर्टी रुपीज़ का, पूरा पैकेट नहीं, सिंगल पीस की मैं बात कर रही हूँ। सो इसके बाद अब मैं आपको लेकर चल रही हूँ दर्शीन बैंगल वाले भैया की शॉप पर, और यहाँ से भी आप ऑनलाइन शॉपिंग कर सकते हो। पहले मैंने आराध्या ट्रेडर्स दिखा दिया आपको, जो बच्चों के सारे टॉयज़ हैं वो भी ऑनलाइन देते हैं। और ये अ, वैसे बैंगल के कार्ड पे मत जाना, इन्हीं का कॉन्टैक्ट नंबर है, इनसे ये सब आइटम आप घर बैठे ले सकते हो। जैसे मैंने आपको दिखाया, ये बॉटल भी है और ये सिपर का भी काम करती है। इसमें नीचे जो है धागा दिया हुआ है ताकि आप बच्चे को टांग, बच्चे को नहीं टांगना, मतलब बॉटल को टांग भी सको। अ, ये जो आप देख रहे हैं ये सिपर का भी काम करता है, थ्री फिफ्टी रुपीज़ का, और अंदर से स्टील का है, देख सकते हो, है ना। क्वालिटी बहुत अच्छी है और अट्रैक्टिव भी है। तो ऐसी चीज़ें आप घर बैठे सिंगल पीस भी ले सकते हो, कोई ऐसा नहीं आपको एक हज़ार का सामान लेना है, तीन हज़ार का लेना है। ये इस वीडियो में ये जो बच्चों वाला आइटम जो भी मैं दिखा रही हूँ, सिंगल भी आप घर बैठे ले सकते हो। ऑलरेडी मेरे बहुत से सब्सक्राइबर्स इनसे शॉपिंग कर चुके हैं, so don't worry. Next piece भी जो मैं आपको दिखा रही हूँ, ये भी आपका, ये देखिए सिपर का काम करता है और इसमें जहाँ तक मुझे याद है निप्पल भी लग जाता है। ये देखो, ये भी अंदर से स्टील का है, थ्री एट्टी रुपीज़ का। तो ये ना हाफ हाफ लीटर की कैपेसिटी है, ज़्यादा नहीं है, हाफ लीटर या उससे कम ही होगी, एक लीटर वाली तो बिल्कुल भी नहीं है। जितना बच्चों का छोटू सा टम्मी होता है उसके हिसाब से परफेक्ट है। सो ये आ गया आपका ये देखो, इसमें भैया ने अब निप्पल लगा दिया, तो सिपर भी लगा सकते हो, निप्पल भी लगा सकते हो। टू इन वन का ये कॉन्सेप्ट है। कलर अगर आपको पर्पल नहीं चाहिए, वैसे पर्पल ले लो, कोई बुराई नहीं है, मुझे पसंद है इसलिए <laughs> अगर पर्पल नहीं चाहिए तो कलर्स आप इसमें और ले सकते हो। Then यहाँ पे बच्चों के ब्रशेस का ये पूरा बॉक्स मुझे भैया ने दिखाया। सिंगल पीस है ये, फोर्टी रुपीज़ का, क्वालिटी अच्छी है, सॉफ्ट है। ये ग्रूमिंग सेट है, ग्रूमिंग किट है, इसमें नेल कटर रहता है, फाइलर रहता है, आपका शायद एक ईयर साफ़ करने का है, ऐसे ही सब आइटम रहते हैं बच्चों के हिसाब से हैं, जो कि आप इजीली यूज़ कर सकते हो। बड़ों वाले इक्विपमेंट आप बच्चों पे यूज़ करोगे तो हो सकता है उनको चोट लग जाए, तो not to try that. और ये भी जो है बच्चों का निप्पल है, इसमें ना आप कुछ भी फ्रूट एक्सट्रैक्ट वगैरह या फ्रूट का पल्प डाल सकते हो। मान लो अभी मैंगो का सीज़न आ रहा है तो मैंगो को हल्का सा मैश करके आप इसमें फिल कर दो ताकि बच्चा जो है उसको सक करता रहे और उसको फ्लेवर्स जो है थोड़े से मिलते रहें, कभी अंगूर, कभी लीची, कभी कुछ, ये सब आप डाल सकते हो। नींबू का जूस डालने का प्रयास इसमें ना करें, वो एक्सपेरिमेंट आपने यूट्यूब पे बहुत देखा होगा। <laughs> छोटे बच्चे जब फर्स्ट टाइम नींबू टेस्ट करते हैं तो उनकी हालत, उनकी शक्ल <laughs> देखने वाली होती है। They look really cute. और ये जितने भी डिज़ाइनर पीसेस आप देख रहे हो ये सब टीथर थे, सॉफ्ट सॉफ्ट बच्चों के लिए सॉफ्ट सॉफ्ट ऐसी पिलो आप ले सकते हो। ये भैया छोटी सी शॉप लगाते हैं, अंदर जाके इनकी परमानेंट शॉप है, मंडे टू सैटरडे भी आप इनकी शॉप पर जा सकते हो। जो दर्शी बैंगल वाला मैंने आपको कार्ड दिखाया वही इनका एड्रेस चलेगा, वही फ़ोन नंबर है। आगे यहाँ पे फिर से लंच बॉक्सेस मैं देख रही थी, बच्चों के मैंने बहुत दिखा दिए, अब मैं आपको बड़ों के मतलब का लंच बॉक्स दिखा रही हूँ। अगर आप ऑफिस जाते हो तो ये लंच बॉक्स आपके बहुत काम का है। एक तो इसकी पैकेट बहुत अच्छी है, बाहर का जो कवर है बहुत अच्छा है, ईजीली कैरी हो सकता है। और इसकी एक और ज़बरदस्त चीज़ मैं आपको दिखाती हूँ। वैसे इसमें ना तीन डिब्बियाँ हैं अलग अलग, बाहर से प्लास्टिक की है, don't worry, अंदर से स्टील है। प्लास्टिक के बॉक्स में एक स्टील की कटोरी रखी हुई है, देखिए ये भी अलग हो जाती है, तो क्लीनिंग में भी बहुत ईजीली जो है ये क्लीन हो सकता है। फोर ट्वेंटी रुपीज़ इसका मुझे भैया ने प्राइस कोट किया, ठीक है। लीक प्रूफ है तो कोई ऐसी बात नहीं है, एयर टाइट है। बट यार ये भैया ऑनलाइन नहीं देते। और इनके बगल में बहुत ही प्यारा सा मरमेड जैसा ये साबुन रखने का स्टैंड मिल रहा है वन ट्वेंटी रुपीज़ का। इन्हीं भैया के पास में प्लास्टिक का सिपर मिल रहा है बच्चों के लिए, ये भी वन ट्वेंटी रुपीज़ का है। और इनके सामने वाले भैया की शॉप पर ये मैंने कांच का ऑयल डिस्पेंसर देखा और ये बहुत क्यूट है। इसकी कैपेसिटी सौ, डेढ़ सौ, दो सौ के एम एल के करीब है, लेकिन अच्छा है। इसमें घी भी आप मेल्ट करके रख सकते हो या आ, कुछ भी, सरसों का तेल वगैरह कुछ भी। और ये वाला जो है ये भी ऑयल डिस्पेंसर है, इससे आप ऑयल को स्प्रे कर सकते हो पराठों पे, चीला पे, या अगर आप बहुत ऑयल को कम खाना चाहते हो तो ये आप ऑयल को स्प्रे करके तवे पे डाल सकते हो, कढ़ाई में डाल सकते हो, कुकर में डाल सकते हो। नेक्स्ट जो आप देख रहे हो ये सुंदर सी चीज़, ये नमकदानी है <laughs> और ये देखने में ऐसी ही रहेगी, अंदर आप इसमें नमक फिल कर सकते हो, इजीली स्प्रिंकल कर सकते हो। इसके बाद मैं इनके सामने वाले ही शॉप पर आई तो यहाँ पे एक मैंने ये दिखाया आपको लूफा और ये ब्रश वाला। तो भैया ने मुझे स्ट्रिक्टली बोला कि मैम जी रेट आप ठीक से डालना प्लीज़, किसी ने मेरा व्लॉग बनाया था दो बीस वाली चीज़ सौ सौ रुपये में बता के ऐसे घटिया घटिया रेट यूट्यूबर्स डाल रहे हैं। लिटरली मुझे भी सुन के बहुत शौक लगा और बहुत बुरा लगा भैया के लिए। मैंने बोला भैया अगर आप फेस पहचानते हो तो ज़रूर उनको एक बार रोक के टोकना, जिसने भी इंस्टाग्राम पे भैया का 220 का सामान सौ सौ रुपये में दिखा रखा है। यार बस ऐसे ही कुछ लोग होते हैं, कहते हैं ना एक मछली सारे तालाब को गंदा करती है। अभी जिसने भी ऐसा इंस्टाग्राम पे करके डाला है भगवान उसे सच में माफ़ नहीं करेगा यार। देखो किसी काम को करने में, बनाने में बहुत मेहनत लगती है, लेकिन उसे बिगाड़ने में एक सेकंड भी नहीं लगता। खैर, ये न्यासा वाले भैया की शॉप पर मैं हूँ और यहाँ पे ये ब्यूटीफुल सी मैंने आपको बॉटल्स दिखा दी। ये ना दो अलग अलग साइजेस में है। अभी जो मैंने आपको बड़े साइजेस दिखाए वो साढ़े तीन सौ के हैं, छोटे साइज़ उसके तीन सौ के भी आपको मिल जाएंगे। और ये भी स्टेनलेस स्टील है, बारह घंटे ये ठंडा गर्म रखती है, सो वो मैंने आपको दिखा दिया। ये जंबो जग है हंड्रेड रुपीज़ का, लगभग डेढ़ दो लीटर की कैपेसिटी में इस तरीके के जग्स आपको मिलेंगे और ये सारे न्यासा के हैं। तो इन भैया के पास में न्यासा के कैस्ट्रॉल्स हैं, न्यासा का ये क्या बोलेंगे जो भी है छानने के लिए ये मिल जाएगा आपको। न्यासा के ही ग्लास के, कांच के कंटेनर बॉक्सेस आपको मिल जाएंगे, आधा लीटर, ढाई सौ ग्राम इस तरीके के। तो पीछे तक ये जितना भी देख रहे हो सब न्यासा का आइटम रहता है। एमआरपी से अच्छे रेट में आपको मिल जाता है। अच्छा नहीं लगता कोई बात नहीं, कोई ज़बरदस्ती नहीं है, मत लो, आगे बढ़ जाओ <laughs> ठीक है। कोई ज़बरदस्ती नहीं है कि आद्या ने दिखाया तो लेना है या कुछ भी, आपका रेट आपका बजट सूट कर रहा है then okay. इसके बाद यहाँ पे मैंने आपको ये वॉलेट्स दिखा दिए। भैया वैसे देखो जेन्युइन लेदर बोल रहे थे, है या नहीं मुझे सच में नहीं पता, आप अपने लेवल पे देखना। पर्स अच्छे हैं लेकिन प्राइस के अकॉर्डिंग, और इनके पास में बहुत ज़्यादा स्टाइलिश वाले गॉगल्स आपको मिल जाएंगे। धूप में जब भी निकलो अपना ज़रूर हेड कवर करके रखना। मार्केट में टोपियाँ भी मिल रही हैं, स्पेक्स भी मिल रहे हैं, चुन्नी दुपट्टे सब मिल रहे हैं, तो प्लीज़ अपने आप को प्रोटेक्ट करके चलना। और इन भैया के पास में एक डिज़ाइनर सा कार्ड होल्डर है, मे बी आप लोग इससे अवेयर हो, मैंने फर्स्ट टाइम देखा है। नीचे बस इसे ऐसे क्लिक करना है और इसमें ना सात आठ कार्ड आ जाते हैं। मैं पर्सनली ऐसी चीज़ को नहीं लूँगी क्योंकि अगर बाय चांस ये खोया तो मेरे वो सात आठ कार्ड, चाहे उसमें एटीएम हो, पैन हो, आधार हो, वो सब इकट्ठे निकल जाएंगे। <laughs> तो मैं तो ना ये सारी चीज़ें साथ में कैरी करती हूँ, कुछ भी पर्स वगैरह मैं कुछ भी कैरी नहीं करती। मुझे पता है मैं जिस जगह तक जा रही हूँ मुझे उस वहाँ तक पहुँचने के लिए इतने पैसे चाहिए, इतना कार्ड चाहिए, बस बहुत है। कुछ लेडीज़ होती हैं जो पास के तीन चार किलोमीटर की भी मार्केट में जाएंगी तो अपना पूरा वॉलेट साथ में लेके चलती हैं, उसमें आधार रखेंगी, पैन रखेंगी, एटीएम के कार्ड रखेंगी। अरे यार आप देश छोड़ के बाहर घूमने थोड़ी जा रहे हो, इतने सारे कार्ड्स रखने की क्या ज़रूरत है। सोचो आप वहाँ पर रिक्शे से जा रहे हो, आप मेट्रो कार्ड लेके घूम रहे हो, आपका नुकसान है। बाई चांस अगर कोई भी आपका वॉलेट वगैरह मिस हो जाता है, आपको भी पता है कितने चक्कर काटने पड़ते हैं। आप में से बहुत पे ये सब गुजरी भी होगी, मैं इसीलिए कह रही हूँ इतने कार्ड्स वगैरह कैरी करके नहीं चलना, ठीक है। आप दिल्ली में अपने शहर में हो, घर के पास हो, जो बहुत ज़रूरी चीज़ें हैं वो रखो, बाकी सब घर पे रखो। खैर आगे आपको जो मैं शॉप दिखा रही हूँ ना, इनसे आज ये मैंने पूरा का पूरा मैट परचेज़ किया है। ये वही मैजिकल वाला मैट है जो अभी स्टार्टिंग में मैंने आपको हंड्रेड का दिखाया, ये उसका बड़ा वर्जन है। जितनी बड़ी ये किचन की शेल्फ होती है ना, ये उतना ही बड़ा मैट है और प्राइस मैंने इसका कोट कर दिया है। चाहो तो आप किचन की शेल्फ के आ, मतलब नीचे बिछाओ या शेल्फ के ऊपर बिछाओ, फर्श पे बिछाओ, कैसे भी। और ये वाला प्लास्टिक वाला मैट है, इतना जल रहा था ना ये स्वागतम को मैंने जैसे ही हाथ लगाया, भाई देखो कैसे पकड़ रही हूँ मैं, <laughs> बहुत गर्म था, हंड्रेड रुपीज़ का। यहाँ पे भैया के पास में वही मैजिकल वाले जो मैट है पानी सोखने वाले, ये नाइन्टी रुपीज़ के मिल रहे हैं। और जो लोग बल्क में लेते हैं, दुकान के लिए लेते हैं, उनको और अच्छे रेट यहाँ पर लग जाते हैं। सो इसमें भी कलर डिज़ाइन आपको काफ़ी मिल जाएंगे। जो इनके पास मुझे और अच्छे सबसे लगे, बेस्ट लगे, वो अभी मैं आपको दिखाती हूँ। वो ऐसा लग रहा था जैसे कालीन का टुकड़ा हो। ये देखो, देखने में बिल्कुल कालीन का टुकड़ा लग रहा है। और जब आप इसे फील करोगे, टच करोगे, तो आपको ऐसा लगेगा आपने किसी कंबल को हाथ लगाया। ये फ़र वाले हैं, बहुत ज़्यादा नहीं कि बाल वाल फंस जाएं, लेकिन फ़र वाले हैं। बहुत अच्छा फील है, डिज़ाइंस भी बहुत अच्छे हैं, प्रिंट अच्छे हैं। वन फिफ्टी रुपीज़ की रेंज में मिलेगा। और पीछे जो आप देख रहे हो ये रैबिट फ़र वाले हैं, और भी ज़्यादा सुपीरियर क्वालिटी रनर्स ऐसे एट फिफ्टी रुपीज़ में आपको मिल जाएंगे। तो इनकी शॉप कहाँ मिलेगी? जो पुलिस चौकी है नंददी हट्टी के पास में, बिल्कुल उसके पास ये भैया शॉप लगाते हैं, ओनली ओनली संडे को, ठीक है। बाकी दिन भी आप इस मार्केट में आ सकते हो, पर तब आपको पटरी बाज़ार नहीं मिलेगा। जो पीछे दुकानें बंद है ना, उन्हीं पर ये सब सामान मिलेगा। सो आशा करती हूँ आज का ये व्लॉग आपको अच्छा लगा, मेरी मेहनत अच्छी लगी। अगर अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक ज़रूर करना इसी तरीके के और वीडियोस देखने के लिए। So take care, God bless, bye bye.